बागली विकास खंड छेतर में बारिश की लंबी खेत के चलते सोयावीन फसल पर संकट छा गया है। हलकी जमीन की फसल सूपने लगी है। लगबक एक माह से बारिश ना होने कारण फसल खराब होती दिखाई दे रही है। इसी को लेकर भारती किसान संग के बेनर तले तैसी लिकाई बागली और हाट पिपलिया के नेतोतों में एसजेम कारले बागली पहुच कर मुख्य मंत्री के नाम ग्यापन सूपा है। जिसे मुख्य मंत्री से मांग की गई है कि तिसी करही सरवे कराए जाए। कंडी का च्छे बटे चार के तहट किसानों को एक मुस्त रहात राशे प्रदान की जाए। को मजबुरन सलकों पर उतरना पड़ेगा। बागली से रहित पाड़ेदार की रिपोर्ट। स्वाइबिन की फसल में बारिस की लंबी खेज के कारण फसल सूप गई और खराब हो गई। हमने यहां पर मुख्यमंत्री के नाम ग्यापन दिया है कि हमें जल से जल मुआउजा दिया जाए, सर्वे करकर मुआउजा दिया जाए, वह भीमा दिया जाए। कितने समय सा भारिस होई हैं? लगबग एक मेने से उफर हो गया पानी की रहा है। लगबग सुख़विन खतम हो गई है, पतली जमीन की खतम ही हो गई है, उनकी जड़ भी सूप गई है, और मोटी जमीन की लगबग 70% वह भी खतम हो गई है। वह तो पुरी फसल ही खराब हो जाएगी कि उसमें किसान को कुछ नहीं मिलने वादा है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल S24 News, हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना मुलें।